जय बालाजी की साथियों, हम विष्णु सहस्त्र नाम का अर्थ देख रहे हैं, जो उसमें श्लोक हैं उनके क्या अर्थ हैं, ये दूसरा भाग है। तीसरा श्लोक व्यासाय विष्णु रूपाय, जो व्यास जी हैं जिन्होंने लिखा है ये, वो विष्णु जी के ही रूप हैं। वेद व्यास जो हैं वो विष्णु के ही रूप हैं और व्यास जी के रूप में ही विष्णु हैं। दोनों हैं यहाँ पे, व्यास जी जो है वो विष्णु का रूप है और व्यास जी जो हैं विष्णु हैं वो व्यास जी के रूप में ही अवतरित हुए हैं। नमो वै, मैं उनको नमन करता हूँ, उनको वह मतलब उनको नमन करता हूँ जो कि ब्रह्म ज्ञान के निधि हैं। निधि मतलब खजाना, भंडार। व्यास जी ब्रह्म ज्ञान के भंडार हैं जो कि वशिष्ठ के वंशज हैं, उनको मैं नमन करता हूँ, बार बार प्रणाम करता हूँ। चौथा श्लोक विष्णु जी की वंदना का है। अविकाराय, बिना विकार के, विकार का मतलब होता है दोष। अविकाराय शुद्ध हैं, बिना विकार के हैं, विकार रहित हैं, शुद्ध हैं, पवित्र हैं। नित्याय जो कि स्थायी हैं, सतत हैं, अविनाशी हैं। नित्याय का मतलब जैसे कहते हैं ना नित्य, नित्य का मतलब है प्रतिदिन, प्रतिदिन का मतलब है सतत, लगातार। परमात्मने जो कि परम आत्मा है, सर्वश्रेष्ठ आत्मा है। सदैक रूप, सदैक का मतलब होता है सर्वदा, हमेशा, एक रस, सदा एक ही रूप में मिलने वाले, सदैक रूप। Always the form of the Lord is constant. रूप बदलते नहीं हैं, ना क्षीण होते हैं ना जाते हैं, सदैक रूप, उनका जो रूप है वो हमेशा सदैक है, सतत है। विष्णवे, विष्णु का अर्थ मैंने आपको बताया था सर्वव्यापक होता है। सर्व सभी, जिष्णवे, जिष्णवे का, का मतलब होता है विजयी, विजय से ये शब्द आया है। तो भगवान विष्णु का रूप कैसा है? सदा जीतने वाले हैं, सर्वव्यापक हैं, वो हैं भगवान विष्णु। पांचवा श्लोक, यस्य जिसके स्मरण मात्र से, केवल याद करने भर से, जन्म संसार बंधनात्, संसार के जन्म और मरण के बंधनों से मुक्त हो जाते हैं, विमुच्यते मतलब मुक्त हो जाते हैं, उनको नमस्तस्यै, तस्यै मतलब उनको नमस्ते है, उनको नमस्कार है। विष्णवे जो विष्णु जी हैं सर्वव्यापक हैं। प्रभ विष्णवे, प्रभायुक्त, प्रभ का मतलब होता है प्रभा, प्रभ का मतलब सुप्रीम भी होता है, प्रभायुक्त शक्तिशाली भी होता है। प्रभा का मतलब अपना प्रभाव जो शब्द आया वो यहीं से आया है। विष्णु जी जो कि सर्वशक्तिमान है। ओम नमो विष्णवे प्रभ विष्णवे। ओम ब्रह्मनाद है, नमन करता हूँ, नमस्कार करता हूँ विष्णवे विष्णु जी को जो सर्वव्यापक हैं, प्रभ विष्णवे जो शक्तिशाली हैं, सर्वशक्तिशाली हैं, सुप्रीम हैं, उनको मैं नमस्ते करता हूँ, नमन करता हूँ। श्री वैशंपायन उवाच। ये वैशंपायन कौन है? वैशंपायन जो हैं वो वेदव्यास के शिष्य हैं। इन्होंने ही राजा जनमेजय जो कि अर्जुन के प्रपोत्र हैं, उनके दरबार में महाभारत की कथा सुनाई थी। कथावाचक हैं वैशंपायन। उन्होंने कहा, उवाच मतलब बोला, श्रुत्वा सुनकर, धर्म न शेषेण, न शेष जो कि बचा ना हो, बचा ना हो का मतलब होता है संपूर्ण रूप से सभी पहलुओं को, धर्म के सभी पहलुओं को, पावनानी जो पवित्र करने वाला है, और च और सर्वशः हर तरह से, युधिष्ठिर, युधिष्ठिर जो है शांतवन, शांतवन का मतलब जो शांतनु के पुत्र कौन है? भीष्म पितामह। भीष्म के लिए यह शब्द उपयोग हुआ है, भीष्म पितामह के लिए। पुनरेव फिर से, वह भाषत बोले, पुनरेव भाषित संधि की गई है। इसका मतलब ये हुआ कि युधिष्ठिर के मन में द्वेष चल रहा था महाभारत के युद्ध के बाद, तो उन्होंने प्रश्न किए, उत्तर किए, लेकिन वो संतुष्ट नहीं हुए। धर्म क्या है, अधर्म क्या है, मनुष्य को कैसा जीवन जीना चाहिए, फिर भी वो संतुष्ट नहीं हुए। सुनकर धर्म के सभी पहलुओं को, सभी रूपों को सुनकर, जो कि पवित्र करने वाला है हर तरह से, युधिष्ठिर ने भीष्म पितामह से फिर से बोला। युधिष्ठिर उवाच, युधिष्ठिर बोल रहे हैं भीष्म पितामह से, क्या बोल रहे हैं? अब यहां पर छह प्रश्न हैं युधिष्ठिर के, मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था। वो छह प्रश्न देखिए एक ही श्लोक में मैंने बताए हैं। किम एकम, किम मतलब कौन, एकम मतलब कौन एक, कौन एक का मतलब हो गया सर्वोच्च, देवतम देवता, लोके इस लोक में, इस संसार में। ये पहला प्रश्न है, इस संसार में कौन एक देवता सर्वोच्च है? किम वाप्येकम परायणम, किस या कौन, वाप्येकम का मतलब होता है चारों ओर व्याप्त, व्याप्त मतलब फैले हुए, एकम एक, वाप्य एकम, कौन एक देवता है। प-, परायणम का मतलब होता है शरण स्थल, यहां पर इसका मीनिंग है आश्रयदाता। इस लोक में कौन एक देवता शरण ले, जिनकी शरण में हम जा सकते हैं।
स्तुवंतः कम, किसकी हम स्तुति करें, महिमा गाकर जिसको हम ग्लोरीफाई करें। कम अर्चितम, किम अर्चितम का मतलब है अर्चना करना, अर्चना करना मतलब पूजा करना, स्तुति करना। किम अर्चकम, किस देवता की हम अर्चना कर सकते हैं। प्राप्नुयुर्मानवाः, प्राप्त करता है मानव, मानव मतलब इंसान, जो कि शुभम है, शुभता को, वैभव को देने वाले हैं। किस देवता की पूजा करके मनुष्य जो है वो शुभता को, कल्याण को प्राप्त कर सकता है। आठवां श्लोक, को धर्म है, कौन सा धर्म, सर्व धर्माणाम, सभी धर्मों में, परमो, परम मतलब हाईएस्ट, सर्वश्रेष्ठ, भवतः होता है, मतः आपकी सलाह के अनुसार, आपकी ओपिनियन के अनुसार, आपके मत के अनुसार कौन सा धर्म सभी धर्मों में श्रेष्ठ है। किम, किस जप को करने से मुच्यते, छूट जाता है। मोचन, मोचन का मतलब होता है छोड़ना, छुड़ाना। जाप को करने से मनुष्य छूट जाता है। किस चीज से? जंतुर, जन्म, संसार बंधनात्। जीव जंतु जो हैं, जो जीव है वो जन्म और संसार के बंधनों से मुच्यते, छूट जाता है। ऐसे किसका नाम हम जप करें? नवा श्लोक, श्री भीष्म उवाच, श्री भीष्म पितामह बोलते हैं। पिछले भाग में आपने देखा था कि युधिष्ठिर ने छह प्रश्न किए थे। भीष्म पितामह मृत्युशैया पर पड़े हुए हैं, बाणों की शैया पर पड़े हुए हैं और युधिष्ठिर उनसे प्रश्न कर रहे हैं क्योंकि उनका मन विचलित था महाभारत के बाद। तब अब उन प्रश्नों के भीष्म उत्तर दे रहे हैं। क्या उत्तर दे रहे हैं? जगत प्रभुम, जो इस जगत के, इस संसार के, इस लोक के स्वामी हैं, प्रभु हैं, जो देवों के भी देव हैं, देवों के भी देव हैं, महेश्वर जिसको आप कहते हैं महाईश्वर, देवाधिदेव, प्लस यहां पर संधि है अनंतम, जो कि अनंत हैं, जिनके आदि, आदि का मतलब होता है स्टार्टिंग और अंत मतलब दी एंड, कोई अता पता नहीं है जिसका, अनंत है। जैसे अगर आप आसमान की तरफ देखेंगे तो आसमान की जो गहराई है कहां तक है? अनंत है। जो पुरुषोत्तम है, पुरुषों में उत्तम, इसका मतलब होता है पुरुषों में उत्तम, जो सर्वश्रेष्ठ पुरुष हैं, देवाधिदेव हैं, देवों के भी देव हैं। स्तुवन नाम, ऐसे नामों की, कैसे नामों की? जो सहस्त्रेण हैं। सहस्त्रेण का मतलब होता है एक हजार। उनके एक हजार नामों की अगर आप स्तुति करेंगे, उनकी महिमा का गुणगान करेंगे, पुरुषः, पुरुष को, सतत मतलब लगातार, और उत्तिष्ठत मतलब उठना, उत-, उत्तिष्ठत का मतलब होता है उठना, या इसको आप ऐसा बोल सकते हैं उत्थान के लिए, उत्थान मतलब अपलिफ्टिंग, या अपलिफ्टिंग के लिए या कल्याण के लिए। तब इस पूरे जो हमारा श्लोक है उसका अर्थ क्या निकला? युधिष्ठिर के प्रश्न का जवाब दे रहे हैं भीष्म पितामह। वो ये बोल रहे हैं कि जो नाम, अगर आप उस नाम का एक हजार बार उसकी स्तुति करते हैं, किसकी स्तुति करते हैं? जो सतत मनुष्यों के लिए, पुरुषों के लिए लगातार कल्याण करता है, जो इस जगत के स्वामी हैं, जो देवों में भी देव हैं, जो अनंत हैं, जो पुरुषों में उत्तम हैं। निश्चित रूप से विष्णु जी के बारे में ही कह रहे हैं वो भीष्म पितामह कि उनके हजार नाम की स्तुति की क्या महिमा है। भीष्म पितामह और क्या कह रहे हैं? तम एव, वह जो भी, च अर्चनंती नित्यम, जो अर्चना करने के योग्य है प्रतिदिन नित्य अर्चना एवं अर्चना करने के योग्य है प्रतिदिन, भक्त्या जो कि भक्ति करने, पुरुषम अव्ययम जो पुरुष सदा हमेशा, ध्याय ध्यान करता है, स्तुवन मत्स्य और जिसका ध्यान करने और स्तुति करने से, श्च मतलब और, इसके अलावा और, यजमान स्तमेव और च, च मतलब होता है एवं, या आप इसको बोलते हैं और, और पूजा करना, यजमान तम एव च, यजमान तम एव च, उसकी पूजा भी करने से। यजमान होते हैं ना जो पूजा में, पूजा ग्रहण करते हैं, यजमान बोलते हैं उसको। एक होते हैं पंडित जी, एक होते हैं पूजा करने वाले। तो यज का मतलब होता है पूजा करना, या जो श्रेष्ठ होता है उसके लिए उपयोग किया जाता है। अब इसका मतलब क्या निकला? युधिष्ठिर के प्रश्नों का जवाब देते समय भीष्म पितामह कह रहे हैं कि वो जो भी हैं, मतलब भगवान विष्णु, उनकी अर्चना करने के वो योग्य हैं। प्रतिदिन आप उनकी पूजा करिए, अर्चना करिए, उनकी भक्ति करिए। जो पुरुष सदा उनकी अर्चना करता है और भक्ति करता है, उनका ध्यान करता है और उनकी स्तुति करता है, उनकी पूजा भी करता है, और भीष्म पितामह अगले श्लोक में क्या बोल रहे हैं? अनादि मतलब आरंभ, निधनम मतलब एंड, आरंभ से अंत तक। विष्णु सर्वव्यापी, सर्व सभी लोक, सभी लोकों के महेश्वरम महाईश्वरम, महा का मतलब होता है सुप्रीम, ईश्वर हैं, सबसे बड़े ईश्वर हैं सभी लोकों के। लोका अध्यक्षम, जो कि लोकों के स्वामी हैं, अध्यक्ष हैं, मतलब सर्वोपरि हैं। अध्यक्ष मतलब सर्वोपरि, ब्रह्मांड के सर्वोपरि हैं। स्तुवन नित्यम, नित्यम का मतलब प्रतिदिन स्तुति करने के योग्य हैं। सर्व सभी, दुखातिगो सभी दुखों से जो मुक्त हैं, भवेत होता है। अब इसका मतलब क्या निकला? इसका मतलब क्लियर, मतलब समेकित रूप से अगर आप भाव देखेंगे कि जो व्यक्ति वह सभी दुखों से मुक्त होगा हमेशा के लिए, जो भगवान विष्णु जो कि सर्वव्यापी सत्ता की स्तुति गाता है, जो उत्पत्ति से लेके अनादि से लेकर के अंत तक सभी प्रकार के परिवर्तनों से मुक्त है, ना जिसका आरंभ है ना जिसका अंत है, और जो सभी लोगों के, सभी लोगों के स्वामी हैं, उसके अध्यक्ष हैं, उसके पालनहार हैं। बारहवां श्लोक और कैसे हैं विष्णु जी? भीष्म पितामह कह रहे हैं ब्रह्मण्यम, जो कि सर्वोच्च हैं, वेदों के ज्ञाता हैं। ब्रह्म का मतलब होता है सर्वोपरि, सभी सर्व धर्मज्ञम, धर्मों के ज्ञाता हैं। लोकानाम, लोकों में, संसारों में, कीर्ति, कीर्ति का मतलब होता है प्रसिद्धि, फेमस जिसको कहते हैं फेम, प्रतिष्ठा, यश, वर्धनम, वर्धनम का मतलब होता है बढ़ाना, इन्हेंसमेंट। लोकनाथम, जो कि सभी संसार के लोकों के स्वामी हैं। महद्भूतम, सभी जीवों में जो श्रेष्ठ हैं। भूत, भूत का मतलब होता है जीव, महद्भूतम मतलब जो सभी जीवों में श्रेष्ठ हैं, महान हैं। सभी भूत भवोद्ग भवोद्भवम मतलब सभी प्राणियों और संसार, भव, सभी भूत मतलब जीव, प्राणी जिसको आप कह सकते हैं, और भव का मतलब होता है संसार, उसके उद्भव हैं, उद्भवम, उद्भवम का मतलब होता है उत्पन्न करने वाले।
भगवान विष्णु की जो नेचर है उसके बारे में भीष्म आगे कहते हैं कि भगवान विष्णु जो हैं वो ब्रह्म हैं, ब्रह्म स्वरूप है, मतलब सर्वोपरि हैं। वेदों की रक्षा करना, धर्म की रक्षा करना उनका काम है। वह सभी धर्मों के ज्ञाता भी हैं। वह सभी प्राणियों की प्रतिष्ठा को बढ़ाने वाले हैं, वर्धनम है। वो परम ब्रह्म है और उन्हीं से सभी प्राणी और संपूर्ण संसार उत्पन्न हुआ है। अगला श्लोक, ऐश में सर्वधर्माणाम, सभी धर्मों में, धर्मोधिकतमो, धर्मों में अधिकतमो, अधिकतम मतलब, मतलब श्रेष्ठ, मतः मेरे मतानुसार, भीष्म पितामह कहते हैं मेते, मेरे मतानुसार ये जो है ये सभी धर्मों में श्रेष्ठ हैं। यद भक्ता, जिसकी भक्ति, यद भक्त्या भक्ति, पुंडरी, पुंडरीक मतलब होता है कमल, पुंडरीक कमल, और अक्षय मतलब आंखें। विष्णु जी का नाम है ये, विष्णु जी की आंखें हैं, रामचंद्र जी की भी आंखें कमल के समान हैं, कमल नयन है, कंजलोचन है। पुंडरीकाक्ष कमल नयन कौन है? ये विष्णु जी का नाम है ये। स्तवेर्चने, अर्चना करना और स्तुति करना, स्तवे करना, स्तुति करना और अर्चना करना, नरः जो नर, सदा वे हमेशा। इसका क्या मतलब निकलेगा? इसका मतलब ये निकलेगा कि भक्ति पूर्वक, मेरे मतानुसार भक्ति पूर्वक जो सदैव कमल नयन मतलब विष्णु जी की आराधना करते हैं, वे मेरे अनुसार तो वही धर्म सबसे श्रेष्ठ है। आप कहीं कुछ मत करिए, बस भगवान जी का नाम लीजिए, स्तुति करिए, वही सबसे श्रेष्ठ, सभी धर्मों में वही सबसे श्रेष्ठ धर्म है। परम, परम का मतलब होता है सर्वोच्च, हाईएस्ट, यो मतलब जो, महत तेजः, महत का मतलब होता है अत्याधिक, सबसे तेज, सबसे ज्यादा, सबसे बड़ा। महत का मतलब महत्व देना, जिसको कहते हैं ना कि भाई हमको इंपॉर्टेंस नहीं मिली, महत तेज है मतलब अत्याधिक तेज युक्त हैं। परम सर्वोच्च, जो, जो सर्वोच्च, महत तपः, तपः का मतलब यहां पर होता है नियंत्रण करना, कंट्रोल करना, जो कि सर्वाधिक नियंत्रण करते हैं, अत्याधिक नियंत्रण करते हैं, जिनके नियंत्रण में ये सारा संसार है। परम सर्वोच्च, जो, जो सर्वोच्च, महत ब्रह्म, जो कि महान सर्वव्यापी ब्रह्म है।
यह वे, वे परम परायणम, परायणम का मतलब आश्रय, आधार, ध्येय या गोल, यहाँ पे इसका मतलब है आश्रय, जो कि संसार के लोगों का अंतिम आश्रय है। मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि जब सभी देवताओं पे कष्ट पड़ते हैं तो वो विष्णु जी की शरण में ही जाते हैं। वह चेतना का सर्वोच्च प्रकाश है, वह जो है सबके सर्वोच्च नियंत्रक हैं, वे सर्वोच्च सर्वव्यापी सत्ता हैं और वे ही सबका आश्रय हैं, आधार हैं। अगला श्लोक, पवित्राणाम, पवित्र से भी पवित्र हैं, प्योर देन प्योरेस्ट, जो मंगलानाम, मंगल से भी और मतलब पवित्र से पवित्र और मंगल से भी मंगल हैं। देवतम देवतानाम च, और देवों के भी देव हैं। भूतानाम सभी जीवों का, यो अव्ययः जो अविनाशी सदा रहने वाला, शाश्वत, जो शाश्वत सदा रहने वाला पिता है, पिता स्वरूप हैं विष्णु भगवान। वो जो परम पवित्र से भी पवित्र हैं, जो शुभ प्राणियों से भी शुभ हैं, वे सभी देवताओं के स्वामी हैं, वे अविनाशी हैं और सभी प्राणियों के हमेशा रहने वाले पिता हैं। यतः मतलब जो, सर्वाणी सभी, भूतानि जीवों में, भव अंत्यादि युग आगमे, युग के आगमन जो आरंभ में होते हैं, इस संसार के भवंत्या आदि युगाग में, युग के आगमन के समय जो उपस्थित रहते हैं, यस्मिंश्च और जिसमें, च मतलब और, जिसमें, प्रलयम, प्रलय का मतलब होता है अंतकाल, प्रलय होना, अंत होना, यान्ति वे जाते हैं, पुनरेव फिर से दोबारा, युगाक्षय, क्षय का मतलब होता है अंत होना, क्षय होना, युग का अंत होता है प्रलय के समय, तब तक वो उस धरती को, उस जगत में साथ में रहते हैं। जो सभी जीवों के युग आरंभ हुआ तब से लेकर के प्रलय तक, जबकि युग का क्षय होता है, युग का अंत होता है, तब तक वे रहते हैं, उपस्थित रहते हैं।
तस्य मतलब उस, लोक प्रधानस्य संसार के मुख्य, मुखिया, जगत के नाथ को भूपते होता है। विष्णुर नाम सहस्त्रम, विष्णु जी के हजार नामों में मतलब मुझसे, शृणु सुनो। कौन कह रहे हैं? भीष्म पितामह युधिष्ठिर से, जो कि पाप और भय का अपहारक है, मुक्त करने वाला है, मिटाने वाला है, हरने वाला है। उन जगत के स्वामी, जगत के प्रधान, जो कि जगत के नाथ हैं, जिनको, जिनके नामों के हजार नामों को सुनने से मनुष्य पाप और भय से मुक्त हो जाता है, मुक्त होता है, अब उसको मुझसे सुनो, ऐसा भीष्म पितामह बोल रहे हैं। यानी जिसके नामानी नाम के और गुणों के, तानी जिनको, जिसको मैं समझाऊंगा, वक्ष्यामि का मतलब होता है समझाऊंगा, आई विल एक्सप्लेन यू. किसको? जो कि भूतये मतलब सभी जीवों में और सभी संसार में विख्यात है, जिसके नाम की प्रसिद्धि है, विख्यात है। महात्मनः जो कि महान आत्मा है, सर्वश्रेष्ठ हैं, जो कि ऋषि भी ऋषियों के परिगीतानी गीतों में, ऋषियों के गीत मतलब भजनों में जिनको समाहित किया जाता है, जिनके ऋषि लोग गुणगान गाते हैं, जिनकी प्रसिद्धि दूर दूर तक है, ऐसा इसका भाव है। अब देखिए विष्णु सहस्त्र नाम में ऋषि कौन है, देव कौन है, कीलक जो हम एक स्तोत्र में बताते हैं, वो सब अब यहाँ पे डिफाइन किया जा रहा है। ऋषिर नाम नाम, इस हजार नाम के जो विष्णु सहस्त्र नाम के नाम से जाना जाएगा, उसके ऋषि कौन हैं? उसके ऋषि हैं वेदव्यास, जो कि महामुनि हैं। वेदव्यास इसके ऋषि हैं। इसमें कौन सा छंद है? अनुष्टुप छंद है। अनुष्टुप छंद एक प्रकार का छंद है, जैसे कई स्तोत्र गायत्री छंद में होते हैं, है ना, जैसे कि रामचरितमानस में चौपाई है, दोहा है, सोरठा है। तो इस तरह से जो बोलने का तरीका है वो अनुष्टुप छंद है। अनुष्टुप छंद जो होता है या श्लोक जिसको आप कह सकते हो संस्कृत में, इसमें आठ आठ अक्षरों के चार चरण होते हैं, एक, दो, तीन और चार, आठ चरण होते हैं जिसमें जैसे कि छोटा अक्षर है अ, इसकी एक मात्रा गिनी जाती है और जो बड़ा अक्षर होता है उसकी दो मात्राएं गिनी जाती हैं, एक और दो। छोटे ई की मात्रा है एक, बड़े ई की मात्रा है दो मात्राएं गिनी जाती है। इस तरह से इसका निर्धारण किया जाता है। छंद की प्रकृति क्या है? अनुष्टुप छंद है। और तथा जो देवता हैं इस स्तोत्र के, वो कौन है? वो भगवान देवकी सुतम, देवकी के पुत्र। देवकी के पुत्र कौन? कृष्ण भगवान, वो इसके भगवान हैं। अमृतांशुद्भवो, ये है, ये कृष्ण भगवान का एक नाम है। अमृतांशुद्भवो, अमृत का अंश है, अमृतांश, अमृत का अंश है। उद्भवो, उद्भवों का मतलब जिसका उद्भव होता है। चंद्र जाति में उद्भव हुआ है, जो चांद को दूध के महासागर से दिखाई देता है, ये कृष्ण भगवान है, भगवान का नाम है। ये इसके बीज है। शक्ति कौन है? शक्ति देवकी नंदनः, फिर से देवकी के पुत्र कौन? कृष्ण। और कृष्ण कौन है? विष्णु भगवान के ही अवतार हैं। त्रिसामा, जो साम है उसके तीन, हृदयम तस्य, उसके हृदय के, शांत्यर्थे, शांत्यर्थे का मतलब होता है शांति के लिए। जैसे आपको राम रक्षा स्तोत्र में मैंने बताया था, प्रीत्यर्थे, प्रीत्यर्थे एक शब्द आया था, मतलब प्रसन्नता के लिए। शांत्यर्थे मतलब शांति के लिए। विनियोज्यते मतलब लगाया हुआ है, प्रयुक्त किया गया है, उसका उद्देश्य, इसका मतलब निकलेगा उसका उद्देश्य क्या है वो यहाँ पे। तो भीष्म पितामह कह रहे हैं कि जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ सहस्त्रनाम, उसकी महिमा जो है वो क्या है, अनुष्टुप छंद में इसको बोलूँगा मैं। इसमें मुख्य रूप से भगवान विष्णु और उनके अवतार कौन? कृष्ण भगवान, वो ही इसके आधार हैं, देवकी के पुत्र, जो कि हृदय की शांति के लिए, जिसको तीन साम, तीन जो साम होते हैं, तीन महत्वपूर्ण साम भजन जो गाए जाते हैं, उससे हृदय की शांति के लिए इसको, उसका उद्देश्य ये है। विष्णुम, सर्वव्यापी विष्णु जी, जिष्णुम मतलब जो विजेता हैं, विनर हैं, महाविष्णुम सर्वव्यापक हैं, परम सर्वव्यापक हैं, प्रभु विष्णुम जो कि सुप्रीम है, शक्तिशाली हैं, महेश्वरम महाईश्वरम जो कि ईश्वरों से भी बड़े हैं, ईश्वरों के भी ईश्वर हैं, सबसे बड़े ईश्वर हैं। महेश्वर शिव भगवान को भी कहा जाता है, महेश्वर शिव भगवान को भी, देवाधिदेव महादेव, ऐसे ही विष्णु जी को भी महादेव बोल सकते हैं आप। अनेक रूप में जो उपस्थित रहते हैं, वैसे उनको सदैक रूप कहा था स्टार्टिंग में, एक ही रूप में रहने वाले, परंतु विभिन्न विभिन्न प्रकार के जो अवतार होते हैं उनके, उसके लिए इसको अनेक रूप बोला गया है। दैत्यों के अंतकारक, दैत्यांतम, दैत्यों के, असुरों के, राक्षसों के अंत करने वाले, नमामि, नमन करता हूं मैं, जो कि पुरुषोत्तमम है, जो कि पुरुषों में सर्वश्रेष्ठ हैं।